साथियों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम Satish Kumar. साथियों, आज का वीडियो जो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे है कि ओसी के OCD के दौरान कहाँ फोकस करें जिससे कि हम OCD से बाहर निकल सकते हैं। दोस्तों, आप, आप लोग को क्या डाउट हो सकता है? जैसे आप लोग को जैसे गंदगी वाला में आपको विचार लगता होगा हाथ हाथ गंदा है, हमको फिर से धोना चाहिए, ये मन में तरह तरह का विचार आने लगते हैं। आप लोग को लग सकता है कि अगर गंदगी अभी लगा हुआ, अगर नहीं साफ़ किए तो हमारे फैमिली वाले को नुकसान हो जाएगा, हमारा करियर में नुकसान हो जाएगा। अगर आप जो हैं जाते होंगे, रोड पे जा रहे हैं या साइकिल से या बाइक से जा रहे हैं, अब जहाँ पैर रख दिए वहाँ कहीं लगता होगा कहीं गंदगी लग गया, अब हमें जो है कि धोना है। या आप या आप टॉयलेट जाते हैं तो वहाँ पर जो है कि हम लोग तो जाते हैं तो सिर्फ हाथ धो के चले आते हैं, लेकिन आप जाएंगे तो आपको लगेगा पैर पे भी छिटका पड़ गया है, वहाँ भी धोना होगा। अब उसके लिए नहाना होता है लोगों को। ऐसे ऐसे जो है कि बीमारी होता है। फिर उसके बाद मन में इतना एंजाइटी, घबराहट, चिंता, घबराहट, परेशानी होने लगता है। मन जो है कि आपकी आंखों के ऊपर एक पर्दा सा डाल देता है, आपको दिखाता है कि नहीं जो बहुत गंदा है, अब यहाँ भी जहाँ भी जाओगे वो अशुद्ध हो जाएगा, वो जगह वो जगह शुद्ध हो जाएगा। वहाँ पर वहाँ वहाँ पर आपको तरह तरह का जो है कि डाउट दिखाता है, आपको डर दिखाता है और आपको उसके वजह से जो है कि चिंता घबराहट होती है। आप बार बार जो है कि मन में विचार को नहीं लाना चाहते हैं, आप कहते हैं ये विचार नहीं आना चाहिए, लेकिन आपको बार बार वही विचार आते हैं और मन में अटक जाते हैं। मन में अटकने के बाद क्या होता है कि वो आप जितना चाहते हैं निकालने के लिए उतना और ज़्यादा वो विचार आपको बढ़ बढ़ करके माइंड में एक पिक्चर दिखाते रहता है, वो पिक्चर से आपको डराते रहता है कि निगेटिव फीलिंग देता है। फिर उसके बाद डराते रहता है, ये नहीं करोगे तो नुकसान हो जाएगा, ये नहीं करोगे तो जो है कि बुरा हो जाएगा, ये नहीं किए तो हम आपके करियर वाले के साथ कुछ हो जाएगा। तो मन क्या करता है ना कि मतलब तरह तरह का डाउट उत्पन्न करता है। जैसे आप कपड़ा पहनने वाले हैं, गंदगी वाला में क्या कहेगा कि ये गंदा लग गया है, अब इसको जा कर के साफ़ करो, नहीं साफ़ करोगे तो जो है कि आपको तरह तरह का निगेटिव फीलिंग दिखाएगा आपको। तो बहुत सारे चीज़ जो है ना, अब अब यहाँ पर समझना होता है कि मन क्या करता है ना कि आपको डराता है, आपको डरा करके क्या करता है, मन के अंदर एक जो माइंड के अंदर सॉफ्टवेयर होता है वो मतलब सेफ्टी बिहेवियर, जब भी आपको कुछ होता है, डर होता है तो उससे बचाव करने के लिए सेफ्टी बिहेवियर अपनाता है वो। वो क्या करता है सेफ्टी बिहेवियर कि आपको कहेगा कि ये कर लो, जाके फिर से हाथ धो लो, तो फिर जो है कि आपको वो चीज़ नहीं होगा जो चीज़ आपको डरा रहा है। कि जा कर के आप नहा लो, नहा लोगे तो आपके जो है जब आप नहा लेंगे तो वो बीमारी थोड़ा देर के लिए तसल्ली के लिए आप शांत कर लेंगे, आप बार बार हाथ धो लेंगे, हाथ धो लेते हैं, उससे क्या होता है, थोड़ा देर के लिए तसल्ली तो मिलता है, लेकिन OCD ठीक नहीं होती है। फिर फिर बाद में जा कर के आपके अंदर डाउट हो जाएगा, मन के अंदर वो डाउट चलते रहेगा। मतलब कोई भी इसके वजह से क्या होता है कि कोई भी आप काम कर रहे होंगे दोस्तों ना, डर डर के कर रहे होंगे, डर डर के चिंता घबराहट के साथ कर रहे होंगे, कोई भी काम कॉन्फिडेंस के साथ नहीं कर रहे होंगे। आप जो भी काम करते हैं, ये OCD का विचार, ये OCD आपको कॉन्फिडेंस तौर से आपको करने नहीं देता है दोस्तों। ये काम आप जितना चाहते होंगे कॉन्फिडेंस से हम काम कर पाए, जो काम आप काम कर रहे हैं वो काम करने के लिए आपको अच्छे तरीके से नहीं देगा। ये तरह तरह का जो है कि विचार ला करके आप जो है कि डाउट को ठीक करने में परेशान रहते हैं। आप कहते हैं नहीं आए, लेकिन वो डाउट और बढ़ के आता है। मन का नियम कर क्या करता है, जिस डाउट से आप डरते हैं ना, वही डाउट आपको बार बार लेकर के आएगा, बार बार आपको डराते रहेगा दोस्तों। ऐसा होता है, आपके साथ होता होगा। और आप क्या करते हैं दोस्तों, और जो है कि जैसे ही वो आता है तो आपके अंदर चिंता, घबराहट, परेशानी, मन के ऊपर इतना प्रेशर क्रिएट, आप डर के कारण से क्या करते हैं, कंपल्सन तो कर देते हैं, मतलब जाके हाथ धो लेते हैं। हाथ धोने के कारण से जो दोस्तों आपको भले लगता है कि बीमारी ठीक हो रही है, आपको लगता है कि तसल्ली मिल गया, लेकिन बीमारी और बढ़ जाती है, और बीमारी बढ़ जाती है दोस्तों। बीमारी का जो है ना कंपल्सन के कारण से जो है, देखिए ना जितना आप कंपल्सन करते जाते हैं, क्या आप तो मन को संतुष्टि देने के लिए, तसल्ली के लिए ही तो जो है कि आप कंपल्सन करते हैं, लेकिन क्या होता है, लेकिन उसका उल्टा होता है कि थोड़ा देर के लिए तसल्ली मिलता है, लेकिन फिर बीमारी आ जाता है। क्योंकि हमारे माइंड के अंदर जो है कॉन्शियस माइंड है, सबकॉन्शियस माइंड है, सबकॉन्शियस माइंड में वो विचार चले जाते हैं, जिसके कारण से क्या होते हैं आपको वो तरह तरह का जो है कि आपके अंदर डाउट क्रिएट करता है। ये OCD बीमारी का डाउट है दोस्तों, जिनके कारण से क्या करता है कि आपको तरह तरह का जो है कि संभावनाएँ दिखाएंगे कि ये हो जाएगा, और संभावनाएं ऐसा कि माइंड के अंदर इमेज ला के दिखाएगा, और इमेज जैसे ही दिखाएगा और आपको जो है कि उस डर को जो है ना आप सच मानने लगते हैं। वो वो डर जो है ना आपको लगता है कि सच में ऐसा हो जाएगा, जिसके कारण से माइंड ही बताएगा आपको ये कर लो, हाथ धो लो, हाथ धो लोगे तो फिर जो है कि आपके अंदर चिंता घबराहट नहीं होगी। ये सब चीज़ जो करवाता है। अब आपको ठीक कैसे होगा दोस्तों, आपको आप ये कह रहे हैं कि ये तो प्रॉब्लम हुई, अब इसको हम ठीक कैसे करेंगे। ठीक करने के लिए दोस्तों जो वो डर जो दिखाते हैं ना, डर के ऊपर काम करना होगा, डर के ऊपर काम करना होगा। सबसे पहले माइंड सेट बनाना होगा, ये हमारे OCD का विचार है। अब आपको जो डर दिखाता है उस डर के ऊपर कैसे काम करना है, इस चीज़ को समझते हैं दोस्तों। कि मन दिखा रहा है कि ये गंदगी है, गंदगी का विचार है, जिससे गंदगी फैल जाएगी, गंदगी जो है कि हमारे परिवार को नुकसान कर देंगी। क्या गंदगी जो है, क्या गंदगी से परिवार का नुकसान हो जाता है? क्या हम हाथ नहीं देंगे, हाथ में गंदगी लगा हुआ रहेगा तो क्या उससे नुकसान हो जाता है? गंदगी किसी को भी नुकसान नहीं करता। गंदगी के बारे में जो दोस्तों मान रखे हैं ना, वो प्रॉब्लम है।
गंदगी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। गंदगी के बारे में जो इस माइंड सॉफ्टवेयर जो कि बन गया है, जो मान चुके हैं, जो कि लगता है कि गंदगी ऐसे कर देगा, जिसके कारण से जो है कि आपको लगता है कि आपको लगता है कि मतलब डर सा छा जाता है आपके अंदर, जो कि आप उससे डरने लगते हैं। यहाँ पर करना क्या होगा दोस्तों कि जो आपको डर दिखा रहा है, गंदगी कारण से लगता है गंदगी फैल जाएगी तो नुकसान हो जाएगा। गंदगी फैल जाएगी किसका नुकसान होता है दोस्तों? देखिए ना कितना गंदगी, बच्चा जो है कितना गंदगी करता है, क्या क्या उसके घर में नुकसान हो जाता है, क्या नुकसान हो जाता है दोस्तों? क्या जो है उनके फैमिली वाले को नुकसान होता है, क्या उनके करियर में नुकसान हो जाता है? तो मतलब यहाँ समझना होता है कि आपको गंदगी जो है ना दिखाता है कि नुकसान हो जाएगा आपके साथ, जिसके कारण डरने लगते हैं। आपको जो है ना मतलब ऐसा जो है कि माइंड जो है ना, ऐसा मन के ऊपर आपके आँखों, मन जो है कि ना वही चीज़ को खोजते रहता है। आपको जिस चीज़ से डर लगता है मन उसी चीज़ को खोजते रहता है दोस्तों। तो आपको क्या करना है कि ये समझना है कि हमारा जो है OCD के दौरान माइंड का ऐसा सिस्टम बन जाता है जिसके कारण से क्या होता है कि हमको जिस चीज़ से डर लगता है ना, हमको जिस चीज़ से डर लग रहा है, माइंड वही चीज़ खोज रहा है। ये इसलिए हो पा रहा है क्योंकि ये OCD का विचार है और माइंड का जो नेचर बन गया है कि उस टाइप का सिस्टम का जो है कि नेचर बन गया, जिसके कारण से वो चीज़ हो पा रहा है दोस्तों। डर कर, डर से अब डर को दूर जो करना है तो जहाँ पर आपको डर दिखा रहा है ना, जहाँ पर कि आपको एक माइंडसेट बनाना है कि अपने अंदर एक क्यूरियोसिटी जगाना है कि हमें डर के ऊपर काम करना है। अब डर के ऊपर कैसे काम करेंगे? जिस चीज़ में डर दिखा रहा है उस चीज़ को देखेंगे, उस चीज़ को बोलेंगे नहीं ये जो है कि ठीक है गंदगी फैल जाए तो फैल जाए, देखते हैं क्या होगा, देखते हैं क्या होता है, मेरे साथ क्यूरियोसिटी जगाना है, देखते हैं क्या होता है। जब आप देखने पर आ जाएंगे कि देखते हैं क्या हो जाता है, तब आपके अंदर बदलाव आने लगेगा दोस्तों। क्योंकि ये जो है ना आप देखते नहीं है कि आप जो है डर के तुरंत कंपल्सन कर लेते हैं, क्योंकि माइंड के ऐसा रीजनिंग कर देता है, ऐसा जो है कि आपको डराता है जिसके कारण से आप वो कर लेते हैं। तो अगर डर के ऊपर काम करेंगे कि देखते हैं क्या होता है, क्यूरियोसिटी जगाएंगे कि उसके लिए जो है कि बहुत सारे जो है कि काउंसलर है, जैसे उसके उसका मदद ले सकते हैं आप। अगर अगर आप अपने से कर पाते हैं तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं तो आप दूसरे काउंसलर का मदद ले सकते हैं। उसमें उसमें आपको सी डी टी थेरेपी हो गया, R R I B T therapy हो गया, फिर सी बी टी थेरेपी हो गया, फिर रिलैक्सेशन थेरेपी है, इस सब का थेरेपी का यूज करके आप इससे बाहर निकल सकते हैं दोस्तों। अगर आप अपने से निकल पाते हैं तो बहुत बढ़िया बात, नहीं तो दिए गए नंबर पर हमसे बात करके हम OCD से आप बाहर निकल सकते हैं। मात्र 25 दिन का 25 डेज का क्लास, जिसमें 5 क्लास तो आपका पेड रहेगा और 20 क्लास हम फ्री दे रहे हैं, 20 क्लास फ्री दे रहे हैं। और जो है कि मतलब इसमें आप इससे जो है कि बाहर निकल सकते हैं बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पे। आप जा कर के आप जो दिए गए नंबर पे बात करेंगे तो तब आपको पता चलेगा कि बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पर आप, आपको ये काउंसलिंग मिल रहा है। और कहीं भी आप बात करेंगे तो बहुत ही जो है कि चार्ज आपसे लिया जाएगा।
पर डे का। लेकिन यहाँ पर आप जब बात करेंगे देखेंगे बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पे आपको काउंसलिंग और जो है कि ट्रेनिंग दिया जाएगा कि माइंड को सॉफ्टवेयर है जो सबकॉन्शियस माइंड है वहाँ पर कैसे चेंज लाया जाए, वहाँ पर जो है कि डर जहाँ पर लग रहा है वहाँ पर खुशी कैसे माहौल बना जाए, जहाँ भी आपको कॉन्फिडेंस लग रहा है कहीं जाने में कहीं आने में डर भय लग रहा होगा, कोई काम करने में जो है कि भय लग रहा होगा, वहाँ पर आपको जो अच्छे तरीके से कर पाएंगे दोस्तों। तो अब तो यही चीज़ कह रहे थे कि डर के ऊपर काम करना है, डर के ऊपर पहले अपने अंदर क्यूरियोसिटी जगाना है कि हाँ ये चीज़ जो है कि ठीक है देखते हैं क्या होता है। जब आप ये देखेंगे तो आप जब देखेंगे आपके साथ कुछ होता ही नहीं तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने लगेगा दोस्तों। तो आशा करते हैं कि ये चीज़ हम बताना चाहते थे, फोकस करना है डर के ऊपर दोस्तों। फोकस करेंगे डर के ऊपर तो आप जल्दी से OCD से बाहर निकल पाएंगे। तो अपने से निकल पाते तो बढ़िया बात, नहीं तो दिए गए नंबर पर हमसे बात करके, मेरी मदद लेकर के, मेरे मेरे से काउंसलिंग लेकर के आप इससे बाहर निकल सकते हैं दोस्तों। Thank you friends, wish you wealth, be happy.